श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज चाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों आज का दिन आप के लिए बहुत बढ़िया रहेगा चंद्र की पोजिशन भी आज बहुत बढ़िया है आज चंद्र आपकी कुंडली में पहले स्थान म आज सभी क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों के लिए दिन मज़ेदा रहने वाला है सुबह से ही प्रसनता और उत्सा से भरे रहोगे बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहोगे साथ में सक्सेस भी मिलती दिकाई दे रही है ये समय सेलिब्रेट करने का रहेगा हमें हमारे ज प्रसनों की खुशी के लिए उन्हें आनंदित करने के लिए उनके साथ समय विताना जरूरी रहेगा इस दिन आप और आपके पार्टनर की वी जो रिलेशन है वो और मजबूत बनेगे दामपत्ति जीवन के हिसाब से सारी परिस्तितिया अनुकुल है पुरानी कुछ खट चल रही है तो दूर करने के प्रयास जरूर करे समय आपके पक्ष में है घर परिवार में शांती खुशाली और आनंद से भरा माहो रहेगा ये समय किसी चीज की खरिदारी करने के लिए भी काफी अच्छा है तो आप कोई बड़ी चीज भी इस दिन खरिच सकते है अगर प पहले से ही किसी से जुड़े हुए है तो शादी के लिए प्रस्ताव रख सकते है आपके माता पिता के सामने शादी के लिए प्रस्ताव रखना है तो सफलता मिल सकती है समय हर तरह से अनुकुल रहेगा इस वक्त कोई नया व्यक्ति आपके जीवन में आने की संभावना भ स्टुडन्स के लिए भी ये समय शुब रहेगा पढ़ाई में कॉंसंट्रेट कर पाओगे इस समय विद्या ग्रहन करना आपके लिए आसान नजर आ रहा है भागे का साथ और आपका परिश्रम आपके लिए रंग लिकर आएगा इस समय में आप मेहनती रहोगे और लगन के स बात काम करोगे भागे भी साथ दे रहा है तो सफलता आपको जरूर मिलेगी अगर स्वास्ति की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो स्वास्ति के लिए भी समय अनुकुल है आपके डायेट में प्रोटीन से भरे बादाम का प्रयोग जरूर करना चाहिए रोज दूत का स जिजे आपको अंदर से और बाहर से काफी स्टॉंग बनाएगी तेल शक्कर चाय कॉफी इन चीजों का कम से कम सेवन करें और पिज़ा बर्गर जैसे फासपूड को अपने डाइट से बाहर रखें ताकि आप स्वस्त और मस्त रह सकें अगर आप पूरी तरह से स्वस्त वेक इस दिन आरेंज रंका इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और नौ अंक इस दिन आपके लिए लकी सावित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो इस वीडियो को लाइक करे और अगर आप नवंबर 2020 का कुंबर राशी का राशी पल जानना चाहते हैं त कुंबर राशी का नवंबर 2020 का राशी फल दोस्तो इस राशी फल में हम जानेंगे नवंबर मेहने में कुंबर राशी के लिए आपका कामकाच काक्षेत्र आपकी प्रोफेशनल लाइप जो है वो कैसे रहने वाली है आपकी आर्थिक स्तिती कैसे रहेगी नवंबर मेहने म में आपका स्वास्त कैसा रहेगा, नवंबर में आपकी लव-like और married life कैसे रहेगी साथ ही दोस्तों देखेंगे कि नवंबर में आपकी family life कैसे रहने वाली है और लास्ट में एक छोटा सा उपाय जानेंगे वह आप इस मेहने कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं नवंबर 2020 का कुम्ब राशी का राशी फल दोस्तो इस महिने चार ग्रह सूरिय, शुक्र, बूध और ब्रुहस्पती राशी परिवर्तन करेंगे इन ग्रहों के राशी परिवर्तन की वज़े से आपके नवं, दशम और द्वादश भाव सक्रिय अवस्ता में रहने वाले हैं और इन ही भावों के कारकत्वों के हिसाब से आपको फलों की प्राप्ती होगी दोस्तो नवं भाव काल पुरुष की कुंडली में धनु राशी का होता है और इससे हम धर्म और पिता के साथ आपके सम्मंदों पर विचार करते है दशम भाव जो होता है वो काल पुरुष की कुंडली में मकर राशी का होता है और इससे आपके कर्मों के बारे में विचार किया जा सकता है वही कुंडली में जो द्वादश भाव है मींद राशी का होता है और इससे विदेश यात्राओं और हानी के बारे में विचार किया जा सकता है दोस्तो इस महिने यानि नमंबर महिने में कुम्बराशी के लिए करियर के ख्षेतर में आपको सामानने रिजल्ट मिल सकते हैं हाला कि कुम्बराशी के कुछ जातकों को इस साल विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है दोस्तो आर्थिक पक्ष में सुधार करना चाहते है तो आपको सोच समझकर पैसा इस मेने खर्च करना होगा जी हाँ पैसा खर्च करते वक्त आपको बहुत ज्यादा ध्यान देनी की जरूरत रहेगी इस माह आपको अपने पिता के स्वास्ते पर भी विशेश ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि उन्हें कोई स्वास्ते परिशानी होने की संभावना रहेगी तो आईए सब विस्तार से जानते हैं सबसे पहले जानते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइप आपका कालिक्षेत्र नवंबर 2020 में कैसा रहने वाला है दोस्तो अगर प्रोफेशनल लाइप की बात करते हैं कालिक शेतर की बात करते हैं तो ये माह आपके लिए सामान्ने रहने की उम्मिद है इस मेने आप अपने सहकर्मियों के साथ बहुत अच्छे से व्यवहार करेंगे जिसके कारण सहकर्मियों से आपकी मित्रदा बढ़ेगी आपके जो जुनियर्स है उनको भी आप काम के सिलसिले में कोई भाषन दे सकते हैं आपका जो सपष्ट नजरिया इस मेने रहेगा उसे सहकर्मियों पसंद करेंगे काम के प्रती आपका जो रुझान है वो बहुत सकारत्मक इस मेने रह सकता है और उस वज़े से आपका बॉस भी आपसे बहुत खुश रहेगा दोस्तो अगर आप अभी तक बेरोजगार है तो इस मेहने आपकी मेहनत रंग ला सकती है और आपको नई जॉब लगने की पूरी संभावना इस मेहने बन रही है जिन जातकों की जॉब कुछ समय पहले ही लगी है उन्हें क्राम के प्रतीज ज्यादा एकागर होने की जरूरत रहेगी चलिए दोस्तो आप जानते हैं आपकी आर्थिक स्थिती आपकी फाइनांशियल कंडिशन नवंबर 2020 में कैसे रेने वाली है दोस्तो नवंबर महिने में कुमगराशी के जातकों को अपनी आर्थिक स्थिती में सुधार लाने के लिए मेहनत करनी होगी जी हाँ मेहनत तो आपको इस मेहने करने ही होगी इस मेहने आपको खर्चों पर लगाम लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा बच्चत करने के लिए अच्छा बजट प्लान आपको बनाने की जरूरत पड़ेगी अगर आपको लगता है कि आप बच्चत करने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं तो आपको अपने घरवालों की मदद लेनी चाहिए या अपने जीवन साथी का सहयोग लेना जरूरी रहेगा इस महिने कुम्बराशी के कुछ जातक अपने परिवार के साथ धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं कुछ ऐसा विचार बन सकता है और अगर यात्रा पर जाते हैं तो वहाँ पर भी काफी धन कर्चोने की संभावना है हाला कि यात्रा आपके लिए मांसिक रूप से बहुत सुखद रह सकती है अगर आप काम के संबंद में किसी यात्रा पर जाते हैं किसी ट्रीप पर जाते हैं तो वहाँ पर भी धन कर्च करना पड़ सकता है हाला कि ये पैसा आपको वापस जरूर मिलेगा लेकिन समय लगेगा दोस्तो इस महेने पैत्तुक संपत्ती को लेकर घर के लोगों की बीच मतभेद हो सकते है इन मतभेदों को दूर करने के लिए आपको घर के वरिष्टों के साथ बैठ कर बातचीत करनी चाहिए समस्या का हल अवश्य मिलेगा बस सकारत्नक रूफ अपनाए नमबर 2020 में कुम्बराशी के लिए अगर स्वास्त की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो इस महिने आपको अपने स्वास्ते पर ध्यान देना होगा जी हाँ खास कर कान और फेप्रों से सम्मन्दीत कुछ समस्या आपको इस महिने परिशान कर सकती है इसके साथ ही आखों में भी कुछ परिशानिया आने की संभावना है अगर आप लैप्टॉप या कंप्यूटर के सामने बैठ कर काम करते हैं तो बीच बीच में आपको अपने आखों को थंडे पानी से धोना चाहिए इससे आपके आखों पर होने वाले बुरे असर का प्रभाव कम होगा ये माह आपको ज्यादा तलाब हुना खाने या बाहर खाना खाने से भी बचना चाहिए वाहन चलाते समय भी इस महिने आपको सावधानी बरतनी ज़रुरी रहेगी अगर आपको पेट से जुड़ी समस्याई है तो इन्हें दूर करने के लिए आपको मंडुकासन, नौकासन और प्रानयाम का अभ्यास करना चाहिए इन आसनों को करने से आपको कई लाब मिलेंगे चलिए दोस्तो अब जानते हैं नवंबर 2020 में कुंबर राशी के लिए लव लाइफ कैसे रहने वाली है और मैरिड लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो लव लाइफ के लिए और मैरिड लाइफ के लिए ये माह सामान्य रहने की संभावना है इस महिने में जीवन साथी की माता के साथ आपकी कहा सुनी होने की संभावना भी रहेगी उस वज़े से घर का माहोल थोड़ा संजीदा हो सकता है इस महिने आपको अपने गुस्टे पर काबू रखना चाहिए और ऐसी बातों को बोलने से बचना चाहिए जिससे कोई आहत हो जाए इस राशी के कुछ जातकों को अपने जीवन साथी की साथ घुमने का मोखा भी इस महिने मिलेगा जिससे रिष्टों में नयापन आएगा आप अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ इस महिने किसी धार्मिक स्थल पर गोमने भी चा सकते हैं चलिए दोस्तों आप जानते हैं पारिवारी जीवन फैमिली लाइफ नवंबर 2020 में कैसे रहने वाली है दोस्तों इस महिने आपको अपने पिता के स्वास्त का ख्याल रखने की विशेश जरूरत है आपके पिता के स्वास्त में इस माह कुछ नकारत्मक परिवर्तन आने की संभावना है और हो सकता है कि वो आप से अपने स्वास्ते के लिए परिवर्तनों के बारे में बात ना करें इसलिए आपको खुद अपने पिता के पास जाकर उनके हाल चाल जानने चाहिए और अगर उनको जरूरत है तो कोई परेशानी है तो चिकिटसक के पास उनका इलाज जरूर कराएं अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो इस महेने वो आप से किसी कीमती चीज की मांग भी कर सकते हैं आपको उनकी इस मांग को पूरा करने से पहले ये जरूर देख लेना चाहिए कि आपकी आर्थिक स्तिती पर तो इस से कुछ बुरा असर नहीं पड़ रहा वही कुम्बराशी के कुछ जातकों के बच्चे इस माह माता पिता का सवयोग करने के लिए आगे आ सकते हैं दोस्तो कुम्बराशी के कुछ जातक अपने परिवार के किसी सदस्य के साथ इस महीने विदेश भूमने भी जा सकते हैं हाला कि इस यात्रा पर आपका खर्चा ज्यादा होने की संभावना है लेकिन इससे आपको बहुत खुशी और तरोताजगी मिल सकती है दोस्तो चलिए अब जानते हैं एक उपाई जो इस महीने आप कर सकते हैं दोस्तो नवंबर 2020 में कुम्बराशी के लोग सुर्योदय के समय श्री गनेस तुती का जाप करे जी हां ये जाप आपको फाइदा दिला सकता है तो दोस्तों ये था नवंबर 2020 का कुम्बराशी का मासिक राशीपल धन्यवार